नमस्कार, मैं Abhishek Raj, CEO founder Easy Way Global. चलिए आज हम बात करेंगे फर्स्ट ईयर के जो स्टूडेंट है जिनका सेशन 2019-21 है या जिनका एक साल का ट्रेड है, सेशन 2019-20 है, उनके लिए एग्जाम का शेड्यूल आ गया है, टाइम टेबल आ गया, उनके बारे में हम यहाँ बताने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करेंगे। ये जो एग्जाम होगा सबसे पहले आपका practical Exam होगा और Engineering Drawing का एग्जाम होगा जो आपके कॉलेज में होगा। इसके बारे में डिटेल्स में हम आपको बताएंगे। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप ITI किए हैं और सरकारी नौकरी का तैयारी करना चाहते हैं, गवर्नमेंट जॉब का तैयारी करना चाहते हैं या अभी ITI कर रहे हैं, तो आप ईजी वे कोचिंग ज्वाइन कर लीजिए। 2 मार्च से नया बैच स्टार्ट हो रहा है। इस कोचिंग की मदद से आप सरकारी नौकरी पा सकते हैं। और भी बहुत सारे बच्चे हैं जो ITI करने के बाद ईजी वे कोचिंग ज्वाइन किए थे और बहुत सारे डिपार्टमेंट में नौकरी कर रहे हैं, आप भी कर सकते हैं। तो ज़्यादा जानकारी के लिए जो मेरा हेल्पलाइन नंबर है इस पर कॉल करके पता कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। यहाँ पे जो लेटर ये जारी किया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं सब्जेक्ट कि जो session 2019 में बच्चे एग्जाम एडमिटेड है, मतलब एडमिशन लिए हैं फर्स्ट ईयर या जिनका एक साल का कोर्स है या जिनका दो साल का कोर्स है, उनका एग्जाम शेड्यूल जारी किया गया है। प्रैक्टिकल और ईडी के लिए, Engineering Drawing के लिए और प्रैक्टिकल के लिए ये शेड्यूल जारी किया गया है। और यह शेड्यूल मार्च में होगा, लिख रहा है यहाँ पे हेल्ड इन मार्च 2021। अब इसमें जो डिटेल्स आपके लिए जरूरी है मैं वो बताने का प्रयास करूंगा। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि एनेक्सचर 1 में लिखा है कि आपका एग्जाम शेड्यूल जारी हो गया है और ये सेशन जो जिसका अगस्त 2019 सेशन है उनके लिए है। और इसमें एक साल के ट्रेड वाले बच्चे हैं या दो साल के ट्रेड वाले बच्चे हैं, दोनों का AITT exam होने वाला है, जिसमें प्रैक्टिकल और ईडी का एग्जाम मार्च में होगा सबसे पहले। एनेक्सचर बी में लिखा है कि प्रोग्राम दिया गया है, सीटीएस जो एग्जाम है आपके लिए क्या प्रोग्राम है नीचे दिया गया उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। तो चलिए एनेक्सचर 1 को हम देखते हैं। एनेक्सचर 1 में यहाँ पर डिटेल्स दिया गया है, आप देख सकते हैं। एनेक्सचर ये ए है और इसमें देख सकते हैं सबसे पहले upload the details as given below. Session of trainees, जो ट्रेनीज एडमिटेड है 2019 में जिनका दो, दो साल का कोर्स है उनको अटेंडेंस भेजना है और फॉर्मेटिव असेसमेंट मार्क्स भेजना है और एग्जाम फी भेजना है, ये तीनों भेजना है। और इसका जो डेट है 11 फरवरी से लेकर 17 फरवरी के बीच में भेजना है। और ये कौन भेजेगा भाई, जो ITI के प्रिंसिपल है उनको ये सारा डिटेल्स DGT को सबमिट करना है, भेजना है। इसके बाद दूसरे नंबर पे है upload of centre mapping and generation of hall ticket through NCVT portal for annual system including DST training of session अगस्त 2019 और 18 फरवरी से लेकर 22 फरवरी तक हॉल टिकट मतलब अपलोड करना है या उसके लिए जो भी सेंटर कौन सा होगा कैसे होगा उसके लिए डिटेल्स देना है, ये स्टेट गवर्नमेंट करेगा, इसमें आपको कुछ नहीं करना है। इसके बाद तीसरे नंबर पे है कि आपको हॉल टिकट डाउनलोड होगा 23 फरवरी से लेकर 27 फरवरी तक। By I principal of ITI ITI के प्रिंसिपल द्वारा हॉल टिकट डाउनलोड किया जाएगा बच्चों के लिए, जिनका एग्जाम ईडी और प्रैक्टिकल का होगा मार्च में। इसका डेट 23 फरवरी से लेकर 27 फरवरी है। अब यहाँ पे लिखा है, नोट करके there is no extension of above mention date and action has to be completed well in time. बोला है कोई एक्सटेंशन नहीं होने वाला, इसी शेड्यूल पे एग्जाम लिया जाएगा, आप लोग तैयार रहें। ये यहाँ पर डिटेल्स दिया गया। इसके बाद यहाँ पे टाइम टेबल भी दे दिया आपका, कब कब एग्जाम है। तो 1 मार्च का आपका एग्जाम है मंडे को 10 बजे से, जिसमें फ़र्स्ट ईयर वाले बच्चे आएंगे और पेपर 4 है जो Engineering Drawing का है, फॉर ऑल ट्रेड सबका एग्जाम होगा। इसके बाद 2/3/2021 और 3/3/2021 ट्यूसडे और वेडनेसडे 9:30 से स्टार्ट होगा एग्जाम आपका ट्रेड प्रैक्टिकल का, फॉर ऑल ट्रेड, सारे ट्रेड का प्रैक्टिकल होगा। और लंच ब्रेक आपको 1 बजे से लेकर 1:30 बजे के बीच में रहेगा, मतलब आधा घंटा का लंच ब्रेक मिलेगा और आपका ये एग्जाम देना होगा। मतलब 1 से 3 के बीच में मार्च में आपका एग्जाम हो जाएंगे फर्स्ट ईयर का प्रैक्टिकल और ईडी का। इसके बाद सीबीटी एग्जाम हो सकता है आप लोगों का सब्जेक्टिव वाला हो या नहीं हो, इस पर कोई अभी चर्चा नहीं है, क्योंकि बहुत सारे पीछे लेटर आए जिसमें बताया गया कि, कि प्रमोट किया गया, लेकिन प्रमोट करने का बेसिक, बेसिक मीनिंग क्या है वो तो आगे पता चलेगा। फिलहाल मैं और डिटेल्स में हम वीडियो बना देंगे। फिलहाल आपको सूचना के लिए मैं बता दूं कि ये डेट आ चुका है और आप लोग तैयार रहे, अपना ITI में संपर्क करें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही था। और आपसे एक निवेदन है कि अगर आप मेरा फेसबुक ग्रुप अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। इस फेसबुक ग्रुप में बहुत सारी प्राइवेट कंपनी आती है प्लेसमेंट के लिए, उसका भी जानकारी मिलेगा, इस तरह की सूचना सबसे पहले मिलेगा। इसके अलावा बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हैं, 2,07,000 बच्चे हैं, उसमें जुड़ेंगे आप तो आपका जो भी डाउट होगा, जो भी प्रश्न होगा आप पूछ सकते हैं, बच्चों की मदद से आप नौकरी भी ले सकते हैं। तो चलिए आज के लिए बस इतना था। Thank you so much. फिर मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।